जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल पे। मैं हूं बाबा रामदास और आज एक बार फिर से मेरे साथ हैं बलबीर सिंह जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष भारतीय किसान यूनियन अजय चौधरी साहब। स्वागत है, प्रणाम, नमस्कार।
आपको भी बहुत बहुत प्रणाम, स्वागत है आपका भी।
चौधरी साहब, हमारे यहाँ punjab में तो बड़ा गर्मा गर्म माहौल चल रहा है जी। किसानों ने शंभू बॉर्डर पे डेरा लगा रखा है। haryana की पुलिस haryana सरकार के साथ लगातार बाकायदा संघर्ष चल रहा है। ड्रोन से आंसू गैस के गोले, रबर बुलेट्स
जी।
फेंकी जा रही है किसानों पे
जी।
और पूरा गुरिल्ला युद्ध जैसे माहौल है सर। किसान भी अड़े हुए हैं कि हम बैरिकेड तोड़ के दिल्ली घेरेंगे।
जी।
तो सर, पर इस बार पश्चिमी उत्तर प्रदेश से नहीं घेरा हो रहा, चक्कर क्या है?
बात यह, देखो बाबा, किसानों का काम होता है अपनी समस्या सरकार के सामने रखना, अपनी अपनी जो भी परेशानियां हैं या जो भी हमारी डिमांड है वो सरकार के सामने रखनी होती है। हमें युद्ध लड़ना नहीं होता है। मैं अभी देख रहा हूं बॉर्डर पे जिस तरीके से punjab से सारी तैयारियां करके जैसे आए हैं, तो ऐसा लग रहा है जैसे अघोषित युद्ध शुरू करने के लिए यहां पर आए हुए हैं। किसान का काम होता है अपनी मांग रखना, और सरकार जहां भी जहां भी सरकार किसानों की सुनने को तैयार है उस जगह पर बैठ जाना चाहिए। ये जिद नहीं होनी चाहिए कि हम वहीं अराजकता फैलाने के लिए किसान नहीं बनाए। किसान का काम होता है अपनी बातें रखना और सरकार से वार्ता करना और अपनी मांगों को उसके सामने रख देना, क्योंकि किसान सरकार नहीं चलाएंगे, देश किसान नहीं चलाएंगे। हमें अपनी केवल मांगे रखनी है कि हमें कहां दिक्कत आ रही है और उसका समाधान करना सरकार का काम है। और इस तरीके से इतनी सारी डिमांड रख देना जैसे कि सरकार की जगह किसान ही सरकार नहीं चलाता है। ये मैं पुनः फिर कह रहा हूं कि जो तैयारियां करके इस समय वहां पर लग रहा है कि बड़े-बड़े ट्रैक्टर्स और उनके पंखे वाले और हवा का, ड्रोन का, सारी चीजों को डिफ्यूज करने का, ये तो एक तरह से जैसे कोई प्रशिक्षित किया गया हो। किसान में इतनी क्षमता कहां है? किसान तो सीधे सड़क पे सड़क पे बैठता है, अपना दरी बिछा के बैठ जाता है, उसके पास तो खाने का तक नहीं होता, इतना इंतजाम नहीं होते हैं। ये केवल एक सरकार को घेरने के लिए या एक अघोषित अघोषित अपना एक युद्ध की तैयारी करना, ये मैं मेरी समझ से परे है। मैं भी kisan union चलाता हूं, किसानों की आवाजें उठाता हूं, किसान के साथ हूं, किसान की हर लड़ाई में साथ हूं, लेकिन अराजकता फैलाने के लिए हम किसी का साथ नहीं देंगे। और यही वजह है कि उत्तर प्रदेश का कोई भी किसान, हमें कहीं भी कोई किसान ये नहीं कह रहा कि आप क्यों नहीं चल रहे हैं, या हमें कोई सलाह ये नहीं देता है कि आप चल के वहां पर उनमें शामिल होइए।
जब हमें दिख रहा है कि ये केवल सरासर गलत किया जा रहा है, तो हम लोग किस किस आधार पर, इसी वजह से पश्चिमी उत्तर प्रदेश से या उत्तर प्रदेश से कोई भी संगठन अभी वहाँ जाने को तैयार नहीं है।
और चौधरी साहब, haryana वाले भी नहीं आ रहे इस बार तो, अभी तक haryana से भी कोई समाचार ऐसे नहीं है।
हाँ, haryana की haryana की जितनी भी खापे हैं या जितने भी संगठन हैं, कोई भी जाति विशेष से कोई लेना देना नहीं है। वहाँ भी उन लोगों ने यही उठाया है कि वहाँ ऐसी कोई बात नहीं है जिसके लिए हम यहाँ से कूच करें। ये तो punjab सरकार की सोच ही है, ये हम भी देख रहे हैं। ये punjab सरकार का जो भी वहाँ, अ, केजरीवाल सरकार जिस तरीके से अपना आगे का 2024 का चुनाव देख रही है, हम किसान लोगों को किसी के चुनाव नहीं देखने होते हैं। हमारे जान से चुनाव आज हो, कल हो या और एक साल बाद हो, हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें सरकारें बनानी गिरानी नहीं है, वोट देने का हमारा अधिकार है, जो हमारी अच्छा लगेगा उसे वोट दे आएँगे। लेकिन ये तो एक सोची समझी चाल दिख रही है, जैसा ये पहले कर चुके हैं। पहले किसान बड़े शांतिपूर्वक आंदोलन कर रहे थे, पहला जो पार्ट वन जो हुआ था, अब के तो ये पूरी तैयारी से, हमारा किसान कहाँ जानता है कि आँसू गैस के गोले को कैसे ठंडा किया जाता है, ड्रोन को कैसे गिराया जाता है। ये तो एक ट्रेनिंग लेके आए हुए हैं और हम लोग इसका समर्थन नहीं करते। समर्थन करेंगे, जायज मांगों का करेंगे और असीमित मांगों का नहीं कि सारी चीजों को हम सरकार के ऊपर थोप दें कि हमारी सारी जिम्मेदारी सरकार की, हमारी फिर क्या जिम्मेदारी है? हमें बिजली भी फ्री चाहिए, पानी भी फ्री चाहिए, सारी चीजें फ्री चाहिए, तो सरकार कैसे चलेगी? ये सरकार की जो आमदनी होती है वो कहाँ से होगी? मैं इन चीजों के खिलाफ हूँ और मैं किसानों के मांगों का जो जायज मांगे उसके साथ हूँ, लेकिन अराजकता फैलाने के लिए हम कोई भी साथ नहीं देने वाले। यही वजह है कि आज उत्तर प्रदेश से कोई भी किसान संगठन इसका समर्थन नहीं करता है।
सर, यहाँ तो पूरा गुरिल्ला युद्ध नहीं होता, जैसे सरकार के साथ गुरिल्ला युद्ध करने की तैयारी है। अच्छा सर, ये एक बात मुझे सुनने में आई कि चलो महँगी महँगी गाड़ियाँ तो भाई punjab के बड़े किसान हैं, करोड़पति नहीं अरबपति किसान हैं, उनके पास महँगी लैंड रोवर जैसी गाड़ियाँ हैं, या कोई लैंड रोवर का मालिक जो है वो किसान, अ, के आंदोलन को सपोर्ट कर रहा है, उसने अपनी गाड़ी भेज रखी है या वो खुद शामिल हो रहा है। पर ये मैंने सुना है कि बड़े महँगे महँगे नए नए ट्रैक्टर लेके इस बार किसान आंदोलन में किसान आए हैं। ये नए ट्रैक्टर का क्या चक्कर है? ये नए ट्रैक्टर कहाँ से ले आए किसान, एकदम ब्रांड न्यू ट्रैक्टर जो पिछले दो महीने में खरीदे गए हैं।
ये ये सब पहले से तैयारी की गई है और इनको उपलब्ध कराए गए हैं। हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का किसान अपने टूटे ट्रैक्टर की किस्त नहीं भर पाता है, नए ट्रैक्टर कहाँ से लेके आएगा? और यही वजह है कि आज हमारा कोई भी किसान पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जब अपनी तुलना करता है तो वहां पर हमें लग नहीं रहा कि ये किसान आंदोलन चल रहा है। तलवारें खिंच रही हैं, लाठियां लेके जा रहे हैं, बड़े बड़े सारे जो जो औजार इनके हमने तो देखे, हमारा किसान तो जानता भी नहीं है। ये तो एक वहां पर युद्ध का मैदान बना दिया गया है। तो ये चीजें
अच्छा चलो आप बात कर लेते हैं। आपने कहा कि मां जो जायज मांगे हैं
जी।
तो किसानों की एक मांग है सर, अब जायज है कि नाजायज है या उस पर जरा चर्चा करना चाहता हूं मैं।
जी।
एमएसपी की गारंटी का कानून बनाने की मांग करते हैं किसान।
जी।
तो कल भी मेरी एक किसान से बात हो रही थी, वो किसान नेता नहीं थे, उन्होंने मुझे कहा कि जी हमारे हरिया-, haryana के थे वो, मैं आज सुबह उनको, मैं उनको बल्कि अपने कार्यक्रम में शामिल करना चाहता था, उन्होंने फोन नहीं उठाया, मैं फिर भी उनसे बात करूंगा जरूर।
जी। जी। हाँ।
उन्होंने कहा कि मान लीजिए एक एकड़ में मान लीजिए 20 क्विंटल गेहूं हुआ, तो हमारी haryana सरकार जो है एमएसपी पे सिर्फ 16 क्विंटल खरीदती है,
हाँ। हाँ।
जो 4 क्विंटल हमारे पास बच जाता है फिर उस पे हमको एमएसपी नहीं मिलती, वो हमको 100, 200, 300, 400 रुपया सस्ता बेचना पड़ता है, जो कि बाजार भाव चल रहा होता है।
जी। जी।
तो सरकार ऐसी गारंटी दे दे, कानून बना दे कि एमएसपी के नीचे अनाज खरीदना एक तरह से जुर्म कर दे या वर्जित कर दे कि अगर कोई भी आड़तिया या कोई भी कंपनी या कोई भी बाजार, कोई भी स्टॉकिस्ट अगर एमएसपी के नीचे अनाज खरीदेगा तो वो जुर्म होगा। तो एमएसपी की गारंटी हो गई
जी। हाँ, बिल्कुल गारंटी हो गई।
सर। मान लीजिए आप एक फसल है उसका रेट 3000 है, तो अगर कोई आड़तिया 2900 में खरीदेगा तो नहीं खरीद सकता,
हाँ। जी।
पर अगर रेट 3500 हो गया
हाँ।
तो फिर किसान क्या करेगा,
वो बेच देगा।
किसको बेचेगा? सरकार तो 3000 दे रही है,
आड़ती को। हाँ, वो आड़ती को बेचेगा।
तो आड़तिया बोलेगा ना जी 3000 का रेट है, मैं क्यों लूं 3500 में?
जी।
भाई आप ही ने तो गारंटी मांगी है ना, 3000 का कानून बनाना,
हाँ, बिल्कुल।
तो कानून तो 3000 का है जी, फिर मैं 3500 में क्यों खरीदूं आपसे, मैं तो 3000 दूंगा, कानून है।
हाँ, बिल्कुल जायज जायज बात है। मैं तो कानून के हिसाब से तीन रुपए खरीदूंगा।
तो फिर कोई सरकार मजबूर करेगी कि नहीं रेट पैंतीस सौ का है तो तीन हज़ार में लेके पैंतीस सौ में क्यों बेचेगा?
नहीं, नहीं, ऐसा नहीं कर पाएँगे।
तो किसान तो यही मांग रहे, ये जायज़ मांग है।
देखो ऐसा है ना, हमारा जो आपने बताई कि गवर्नमेंट ने उसका ₹3000 रेट रख दिया। और हमें लग रहा है कि 3000 से ऊपर भी यदि हम अ, ज़्यादा के लालच में चलते हैं तो फिर हमारे एमएसपी गारंटी का मतलब क्या रह गया? ये आपकी बात जायज़ है कि जिस तरीके से हम जो माँग कर रहे हैं, यानी चित भी मेरी पट भी मेरी अंटा मेरे बाप का, ये तो वो हाल हो गया कि हमें सारी चीज़ें चाहिए। मैंने इसीलिए कहा है कि जो जायज़ होता है कि भाई हमारी लागत भी ने हमने जो लागत लगाई है उसमें हमें कुछ थोड़ा बहुत प्रॉफ़िट भी मिलना चाहिए। लेकिन ये गारंटी नहीं है कि इतना ही प्रॉफ़िट हमें होके रहेगा। कभी-कभी हमारी बम्पर पैदावार जब हो जाती है और अ, डिमांड कम हो जाती है, तो सप्लाई सप्लाई ज़्यादा है, डिमांड ज़्यादा है कम है, तो हमारे मूल्य गिरेंगे। इस पे भी एक बहुत बड़ा असर होता है, क्योंकि हमारी जो पैदावार पे भी असर करता है, पैदावार किसी चीज़ की ज़्यादा हो जाती है, तो उसके खरीदार कम हो जाते हैं, तो रेट ऑटोमैटिक गिर जाएगा। कुछ हमारी ऐसी फ़सलें जी।
सर एक इसका मतलब बाज़ार पे ना सर मार्केट ड्रिवन हो गई ना इकोनॉमी तो रेट तो बाज़ार की डिमांड एंड सप्लाई तय करती है ना।
हाँ। जी, जी, जी।
तो उसको सरकार कैसे तय कर देगी? सरकार के पास ऐसा क्या मैकेनिज्म है? अच्छा, कई बार तो अंतर्राष्ट्रीय मूल्यों से न सब कुछ तय होता है।
जी।
भाई अगर अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में फ़सल की कीमत पैंतीस सौ हो गई तो आपके देश में कीमत बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी बाज़ार में?
हुँ। बिल्कुल बढ़ेगी, बिल्कुल बढ़ेगी।
तो अगर यूक्रेन और रूस का युद्ध हो रहा है तो मोदी जी तो रोक नहीं देंगे,
नहीं रोक पाएँगे।
या टिकैत साहब और चढूनी साहब चढ़ जाएँ हल बैल लेके कि बंद करो युद्ध, तुम्हारी वजह से गेहूँ महँगा हो रहा है, सस्ता हो रहा है। क्यों सर?
बिल्कुल आपकी बात सही है। हमारे यहाँ हो क्या रहा है कि किसानों को हमारे जो गुट हैं, जो भारतीय किसान यूनियन जो चला रहे हैं, उन्होंने भी यहाँ पर एक कुछ ऐसे ग्रुप बना लिए, ऐसे लोगों का एक समूह इस बना लिया है, जो बिना बात के, जिसका कोई लेना-देना नहीं है, क्या पहले से नहीं चला आ रहा था? हम लोगों की जो जायज़ माँग तो ये होती है कि हमें जैसे कभी फसल में ओले पड़ गए अ, बरसात से नुकसान हो गया, कुछ भी हो गया, तो भाई सरकार से हमें थोड़ी मदद मिल जाए। जैसे कर्ज़े हैं हमारे, अब हम कर्ज़े ले लेके टोटल कर्ज़ा माफ़ हमारा नहीं हो सकता है, क्योंकि कर्ज़े के बिना भी काम नहीं चलेगा और टोटल कर्ज़ा माफ़ हो जाएगा, तो ये सरकारें कैसे चलेंगी? हम पहले से क्या हमारे किसान ज़िंदा नहीं थे? पहले भी तो किसान ज़िंदा थे, पहले भी खेती किसानी सब करते थे।
हर चीज़ का हर चीज़ का एकदम से सरकार पे ही डाल देना, ये अनुचित है। और सड़कें और इसकी जी।
ये मेरे पास कल का अखबार है, ये कहते हैं कि सन 2014-15 में गेहूं की एमएसपी चौदह सौ रुपए थी,
जी। जी।
आज बाईस सौ पचहत्तर है, मतलब बासठ परसेंट की वृद्धि हुई है।
हाँ। जी।
तो एक किसान ने बोला कि अरे भैया बाकी चीजों के भी तो दाम बढ़ गए, यूरिया महंगी हो गई, डीजल महंगा हो गया, तो इसीलिए भाई बाकी चीजों के दाम बढ़े तभी तो सरकार ने एमएसपी बढ़ाई।
हुँ।
अगर डीजल महंगा नहीं होता, यूरिया महंगा नहीं होता, इनपुट कॉस्ट इनपुट जो है वो महंगी नहीं होती, तो फिर अभी भी चौदह सौ रेट होता।
बिल्कुल ठीक बात है।
तो क्या इतनी वृद्धि जो सरकार दे रही है ये पर्याप्त नहीं है?
जो आ, आप जो कह रहे हैं, उसमें हम थोड़ा-सा अंतर ये करते हैं कि जहाँ पर मैंने पहले भी बताया जब किसान के ऊपर कोई आपदा आती है या किसान को बहुत ही कहीं लॉस हो रहा है, उसमें सरकार से उम्मीद की जाती है कि वो हमारी थोड़ी-सी सहायता करे कि भाई हमारी बम्पर पैदावार होने के बाद हम लोग जब हमारी ज़्यादा पैदा हो जाती है, कोई चीज़ हमारी ज़्यादा पैदा हो गई और उसमें रेट भी हम कम मिल जाए, तब भी हमारी भरपाई हो जाती है। हाँ, जहाँ जहाँ नुकसान होने पर, जैसे हमारी फसल में कम पैदावार हुई है और उस समय हम सोचते हैं कि भाई हमें थोड़ा-सा मूल्य अच्छा मिल जाए, तो कोई अ, अच्छा रहेगा। ये सारी चीज़ों को कुल मिला के इस समय का जो भी एक माहौल बना रखा है देश के अंदर, ये मैं समझता हूँ, सिवाय इसमें एक राजनीति की जा रही है जो किसानों के कंधे पर रख के जो बंदूक चलाई जा रही है, ये गलत है। कहीं दिक्कत नहीं आ रही, तो सब्जी वाला भी खुश है, धान वाला भी खुश है, हमारे गन्ने वाला भी इतना दुखी नहीं है। क्या अंतर है? हर बार तो हमारे रेट बढ़ते रहते हैं। अब अब चीनी है, यदि चीनी हमारी अस्सी रुपए किलो बिकेगी, तो गन्ना हमारा महंगा ऑटोमेटिक हो जाएगा। ये यहाँ पर जो राजनीति, ये जो किसानों को लेकर के जो राजनीति की जा रही है, इस पे भी अंकुश लगाना ज़रूरी है। क्योंकि बिना बात के और इसमें एक बात बताइए, आज हमारे जो किसान बैठे हैं, वहाँ ढाई हज़ार या तीन हज़ार जो कुछ भी चार हज़ार किसान होंगे, जो भी बैठे हैं, लेकिन बाकी का जो देश देख नहीं रहा है कि हम किस तरीके से अराजकता फैला रहे हैं। मुझे अपने किसानों पर शर्म आती है कि डिमांड के नाम पर या एमएसपी के नाम पर या रोजगार गारंटी के नाम पर कोई भी सरकार आ जाए, सारे लोगों को तो सरकारी सेवा दे नहीं सकती। और हर चीज में हर चीज में हम अपनी बातें घुसेड़ते रहेंगे तो सरकार को चलने का कोई मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा? इससे हमारी आम जनता हम लोगों के खिलाफ होती जा रही है। जो किसान की भोले भाले की जो छवि थी, उसे बिगाड़ने का काम किया जा रहा है। चंद नेता तो इसमें पनपते जा रहे हैं, लेकिन जो आम जनता है ना, आम किसान है, वो हमसे छूटता जा रहा है।
सर इस बार टिकैत साहब भी नहीं आए, क्या चक्कर है उनका? तो सर गिद्ध, सर लाश भैंस मर गई और गिद्ध नहीं आया, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा सर। गिद्ध की तबीयत ठीक है ना?
नहीं, टिकैत का टिकैत का तो सीधा सा ये रहता है पहले कोई घटना बड़ी घट जाए जिसमें सरकार थोड़ी सी मुलायम पड़ जाए या सरकार पर दबाव बन जाए। ये आदमी जब पहुंचता है, जब पहले सारा कुछ हो चुका होता है, वो अपने ऊपर नहीं लेना चाहता, वो केवल नेतागिरी करने के लिए जाता है। वो वहां न संकट झेलना चाहता है, न आगे लाठियां खाना चाहता है, न उसके पास संख्या बल है। वो तो ये जो बाहर से पहले भी जो हुआ था, बाहर के लोग आए थे और उस समय वो तो केवल नेतागिरी करने के लिए गया था और उसने कुछ मीडिया ऐसा अपना बना रखा है कि वो उसको जैसे अभी भी, अभी वो इंतजार इसमें है कि सरकार में और किसानों में बड़ा टकराव हो जाए, बड़ा टकराव हो जाएगा, कुछ लाशें गिर जाएंगी तो सरकार दबाव में आ जाएगी, सरकार दोबारा लाठीचार्ज नहीं कर पाएगी, ना कोई आंसू गैस छोड़ पाएगी और ना किसानों के ऊपर कोई घटना, बड़ी घटना हो जाती है, तब उसके बाद उसकी नेतागिरी पनपती है। वो फ्रंट वाला नहीं है, वो तो पीछे से है, पीछे से आने वाला है।
सर रालोद के साथ भाजपा का पैक्ट हो गया, चुनावी समझौता हो गया, क्या इसका भी असर आप देख रहे हैं इस किसान आंदोलन पे कि इसलिए पश्चिम से कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा क्योंकि रालोद भाजपा के साथ है?
जी। हाँ, इसका मैंने पहले ये मैंने पहले आपके साथ वार्ता करते समय पहले भी बताया था कि रालोद के मिल जाने से सबसे ज्यादा असर टिकैत के ऊपर होगा, जो, जो सबसे नंबर वन का अराजकता करने वाला था। आज लोकदल का उसे समर्थन नहीं है, लोकदल समर्थक कोई किसान वहां जाने को तैयार नहीं है, इसी वजह से वो आगे नहीं बढ़ रहा है। इसका भी बहुत बड़ा असर पड़ा है। मैंने पहले भी आपसे कहा था कि उसके साथ सौ आदमी बैठने को तैयार नहीं होंगे, वरना वो गिद्ध दृष्टि रखने वाला अब तक तो कभी का पहुंच गया होता बॉर्डर पे, लेकिन जाए किस मुंह से, आज उसके साथ संख्या बल नहीं है। अभी भी मैं देखता हूं कि उसके नाम पे यानी पुराने वीडियो को डाल रहा है, उसके समर्थक पुराने वीडियो डाल रहे हैं, जैसे राकेश टिकैत अभी भी अगुवाई कर रहा है, जबकि वहां गया नहीं है और जाएगा भी नहीं, क्योंकि पश्चिम उत्तर प्रदेश में जो उसके साथ जो चलता था किसान, जो, जो मेरे किसानों की जो संख्या बल था या ताकत थी वो घट गई है, क्योंकि वो देख रहे हैं 2024 के चुनाव में हम किस तरीके से भाजपा के साथ जिस तरीके से जयंत गए हैं, तो वो किसान आंदोलन को नहीं देख रहे, वो जयंत के, जयंत के साथ चलने को तैयार है। आज मुझे भाजपा और सरकार को न मुझे बनाना है न बिगाड़ना है, लेकिन वहां जो किसान, ज्यादातर जो किसान था भाजपा के खिलाफ इसलिए चलता था कि वो राष्ट्रीय लोकदल के जयंत चौधरी के साथ ज्यादा जुड़ा हुआ था।
तो सर समाजवादी पार्टी कहाँ है? समाजवादी पार्टी के पास कोई किसान बॉडी या किसान या किसान, अरे सर किसान बनने के लिए क्या है, ट्रैक्टर उठाओ नहीं तो भाड़े पे ले लो और चल पड़ो, हजार पांच सौ ट्रैक्टर नहीं समाजवादी पार्टी जुटा पा रही।
नहीं, समाजवादी कभी नहीं जुटा पाएगी। समाजवादी तो ये देखती है कि देश में उन्हें तो बयानबाजी करनी है, न किसान को देखना है, न उन्हें सरकार से कोई लेना देना है। उनका तो यह है कि किसी तरीके से आ, थोड़ी सी अराजकता फैले, कुछ संघर्ष हो और उसमें बयानबाजी करें। उनमें इतना नहीं है कि वो कहीं ट्रैक्टर लेके अपने किसानों को भेजे या कुछ भी करें, वो वो तो केवल फंडिंग कर सकते हैं। राकेश जैसे किसान संगठनों को वो फंडिंग का काम करते हैं। और मैं तो अभी देख रहा हूं कि इतने इतने अच्छे अच्छे महंगे ट्रैक्टर और ये सारे जो जितने इंस्ट्रूमेंट लेके ये आए, जैसे हमें युद्ध लड़ने के लिए तैयारी से आए, ये हमारे किसान के पास तो फंडिंग होती नहीं है। ये मुझे लग रहा है कि अभी भी इस आंदोलन के लिए भी कहीं बाहर से हो सकता है, कहीं बाहर से फंडिंग आ रही हो या कांग्रेस फंडिंग दे रही हो या समाजवादी पार्टी, ये तो उनको लड़ाने का काम करते हैं, खुद फ्रंट पर नहीं आते। नहीं, किसान का काम तो दरी बिछा के बैठने का होता है। चौधरी चरण सिंह जी का जब मैं बचपन से देखता आया हूं, क्या उन्होंने संघर्ष नहीं किए? उन्होंने आंदोलन नहीं किए? वो आंदोलन करते थे, सड़क पर बैठ के करते थे, इस तरीके के तामझाम लेके नहीं चलते थे। रोटी के लाले पड़ जाते थे कि भाई कैसे खाना बनेगा, तो किसान ही आपस में घरों से खाना बन बन के आता था। वो होता है आंदोलन। ये आंदोलन नहीं है जिस तरीके से ये आधुनिक चीजें लेकर के जो आ रहे हैं, ये तो एक सोची समझी चाल के तहत आ रहे हैं और इसे पब्लिक समझ रही है, जनता समझ रही है। आज दिल्ली की जनता भयभीत हो रही है कि किसान आने वाले हैं। भाई किसान कोई आतंकवादी तो है नहीं, क्यों डरते हो उससे? लेकिन डराने का काम किया जा रहा है, इसलिए पब्लिक डरी हुई है। और हम इसी भ्रम को तोड़ना चाहते हैं कि किसान की छवि जो भोले भाले की थी वही किसान की छवि रहे।
तो सर एक बात बताइए मुझे, आज haryana सरकार तो शंभू बॉर्डर से आगे जाने नहीं दे रही, अभी तक बैरिकेड और आगे संभावना भी नहीं है क्योंकि haryana सरकार को केंद्र से बहुत सख्त आदेश है कि ये haryana में घुस के दिल्ली तक नहीं पहुंचने चाहिए।
जी।
तो क्या आपको लगता है कि जैसे ये सिंघू बॉर्डर पे इन्होंने लंबा घेराव किया था और साल भर पड़े रहे थे, तो शंभू बॉर्डर पे भी punjab के, भाई अब तो punjab के अंदर है ना सारे किसान, तो क्या आपको लगता है punjab के अंदर भी ये साल भर बैठेंगे या दो चार दिन?
जी। बिल्कुल। नहीं नहीं, मुझ, ये ये मुझे लग रहा है कि ज्यादा दिन यहीं चलेगा, क्योंकि ये अंदर घुसने की जो रणनीति थी इनकी वो फेल हो रही है और फिर सरकार वार्ता करने के लिए तैयार है। भाई हम खेत की बात हम खेत खलियान में करें तो इससे बेहतर क्या होगा? जब सरकार हमारे साथ खेत में आने को तैयार है तो हम क्यों जिद पड़े हुए हैं कि हम दिल्ली जाके वार्ता करेंगे? दिल्ली में जनता, आम जनता को परेशान करके ही हमें क्या मिलेगा? हमें तो वार्ता से ही तो बात होनी है। जो हल हमारा वहीं हो रहा है, जो सरकार के नुमाइंदे हमारे पास वहीं आ रहे हैं, बैठ के वार्ता कर लो।
भाई मैं
पर सर मैं तो पिछले कई, मैं punjab में ये आंदोलनों को कई साल से देख रहा हूँ, कोई भी मुद्दा होता है या तो ये रेल पे बैठते हैं, या ये सड़क पे बैठते हैं, या ये किसी फैक्ट्री के गेट पे बैठते हैं। इन्होंने punjab औद्योगिक मामले से चौपट कर दिया, इन्होंने पूरे punjab में अराजकता फैला दी।
ये, ये गलत ये गलत है जी, ये गलत है।
स-, इन, रोज इनकी सड़क जाम होती है, रोज इनकी रेल जाम होती है, रोज इनके टोल पे ही इनका धरना होता है। तो ये तो पब्लिक को परेशान करने वाली बात हो गई।
बिल्कुल इस तरीके से जनता परेशान होती है। जब हम बड़ी तादाद में कहीं सड़क से नीचे भी यदि बैठ जाएंगे, सरकार तो वहां भी सुनने के लिए आएगी, क्योंकि जो भी सरकार चल रही है उसे भी आगे अपना बरकरार बनाए रखना है। जो हमें दिखेगा कि ये सरकार हमारे साथ अन्याय कर रही है तो हम उसका वोट से जवाब दे सकते हैं। हमें अराजकता फैला के उसकी जरूरत कहां पड़ रही है? जब प्रजातंत्र है, प्रजातंत्र में अंगूठे के बटन का जो ईवीएम मशीन की बटन जो दबाते हैं उससे सरकारें बनती बिगड़ती हैं।
तो कुल मिला के सर मुझसे आपसे बातचीत करके तो ये समझ में आया कि आप व्यक्तिगत तौर पर या यूपी का किसान इस आंदोलन से सहमत नहीं है और इसको वो अराजकता मानता है, और यहाँ तक कि वो इस किसान आंदोलन में उठाई गई मांगों से भी बहुत ज्यादा सहमत नहीं है।
मैं फिर पुनः कह रहा हूं कि हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश का किसान, haryana का किसान इस आंदोलन में इसी वजह से साथ नहीं दे रहा है कि दरी बिछा के कहीं भी बैठते, सड़क के किनारे बैठते, सब वहां इकट्ठा हो जाते, अपनी अपनी बात रखते। हमारा काम है प्रजातंत्र में सरकार तक अपनी आवाज पहुंचाना, अपनी बात रख देना। हमें युद्ध लड़ना हमारे किसान के बस का काम नहीं है। जब हम किससे युद्ध लड़ेंगे? फिर भी हमारी वार्ता सरकार से ही होती है। क्या जो पुलिस में जो पुलिस बल जो वहां खड़ा हुआ है वो भी तो हम किसानों के ही बेटे हैं। हम उन पर हथियार चलाएंगे या वो हम पर हथियार चलाएंगे? मैं नहीं समझता कि इस तरीके से कोई आंदोलन होता है। आंदोलन किए जाते हैं सड़क के किनारे बैठ के। डीएम ऑफिस, जब डीएम हमारे गांव में आने को तैयार है तो हमें क्या जरूरत है डीएम के ऑफिस में जाने की? जब सरकार हमारे दरवाजे पर आ रही है, इससे बढ़िया और क्या होगा? हम तो इसको बढ़ा चढ़ा के ये कहेंगे सरकार झुक गई और हमारे सामने आके यहां वार्ता कर रही है, हमारे खेत में वार्ता कर रही है, वो ज्यादा बेटर असर जाएगा।
तो चौधरी साहब, आप, मुझे मालूम है आप बहुत ज्यादा व्यस्त हैं और इतने व्यस्त कार्यक्रम में क्षेत्र में चौधरी साहब इस वक्त क्षेत्र में दौरा कर रहे हैं, किसानों के साथ बैठ के कर रहे हैं, और उस बैठक के दौरान आपने जो समय निकाला और एक तरह से आज आप क्षेत्र में बिना किसी सुविधा के, बिना नेटवर्क के आपने मुझसे बात की। सर, अ, बलबीर सिंह जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने हमारे चैनल के लिए समय निकाला। सर वेरी मच।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं
फिर से मिलते हैं।
आपके चैनल पर आके मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो कुछ लोग करा के चले जाते हैं और मेरे किसान कितने पीड़ित होते हैं, इसको मैंने देखा है। मैं अपने किसानों को बचाने के लिए जगह जगह जा रहा हूँ और मैं ये कह रहा हूँ कि हम मांग उठाने के लिए तैयार हैं, लेकिन किसी मुसीबत को तुम्हारे गले डालने के लिए नहीं। मैं तुम्हें मुसीबत में डाल के नेतागिरी करूँगा या मैं बड़ा किसान नेता बनूँगा, ये मेरे बस का काम नहीं है। मैं अपने को अभी भी मैं उत्तराखंड आया हुआ हूँ और इसी वजह से मैं उनसे यही समझौता, यही समझा रहा हूँ कि जब सरकार हमसे वार्ता करने को तैयार है तो हमें किसी अराजक तत्वों के साथ बैठने को हम कतई तैयार नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद, आपके साथ वार्ता हुई और Public तक मेरी बात पहुँची और मेरा किसान इस बात को समझेगा।
धन्यवाद sir, thank you very much.
आ, मैं इसी में अपने आप को बहुत धन्य समझूँगा।
Thank you sir, thank you very much. धन्यवाद सर।
नमस्कार, नमस्कार।